मुवी की स्टार्टिंग में हम विक्टर नाम के एक सिरियल किलर को देखते हैं जो कि अपने प्रोफेशन में बहुत अच्छा था उसने काफी सारी पेड़ किलिंग्स की थी और आज वो अपने शहर के सबसे बड़े ट्रग टिलर और गैंक्स्टर हवियार के साथ डील करने क को काम के लिए ठुंदा वहाँ पर हवियार के ग्रूप में सराष नाम की एक लड़की काम करती थी तरह की मदर ने सरए को जब फोरटीन यहस घ्यश्च की थी तब्यौंट को सेल कर दिया था अज विक्टर को देखकर ऒहां से भागने का प्लान बनाती है इस प्लान में उ और कोई नहीं तो सरे सरे विक्र को अपको यहाँ से छुड़ाने के लिए कहती है उसे यहां से बॉर्डर पार करनी थी भीक्र फिर बीना कुछ कहे कार ट्राइव करने लग जाता है सरे विक्र से को साथ चाहिए कHYPT को बहुत कुछ साओ जाते हैं दूसरी दरब विक्टर सराइक को बड़ी चाला की से बहुश कर देता है अब इसके बाद नेस्ट मॉनिंग आम सीन देखते हैं विक्टर ने सराइक को हाथ पाव पान कर पाट टब में सुला दिया था इसके बाद उससे रिलीज करता है और बातर समझाने लगता है कि उसराइक को छोड़ दे बातों बातों में समंदा ने विक्टर को कुछ गलत बोल दिया इस वज़े से गुस्से में आकर समंदा के पेरों पर शूट कर देता है उसने गाओ कि मुझे फरक नहीं पड़ता तुम मर्द हो या फिर और तो या फिर किसी की सिस्टर हो तुम मझे इस तरह किसे डिस्रिस्पेक्ट नहीं कर सकती है इसके बाद विक्टर सरय को बातों से बाहर बुलाता है उसने समंदा को चेर से बानने के लिए का इसके बाद उसे बाद कर वहां से चले जाते है इसके बाद दोने पेट्रोल पंप पर कुछ खाने के रहे थे विक्टर को इस बात पर शक हो कि अलगता है कि हवियार की लोग है विक्टर फिर उन दोनों को shoot कर देता है उसका शक सही था वह हवियार की आदमी थे उसे यहाँ पर मारने के लिए कि यह आए थे अब विक्टर समंधाव को अपने घर ले कर जाता है गर वो निकोलेस से बात करता है, निकोलोस उसके भाई की तरह था, यहां में पता चलता है कि विक्टर एक्च्वल में एक और्गनाइजेशन के एक सिरिल किलर का काम करता है, विक्टर हवियार के बास गुजमान के मर्डर की डिसकेशन के लिए गया था, लेकिन उसका मिशन था कि वो हवियार के मैंशन से गुजमान के सिस्टर को बचा ले, उसे हवियार ने किड्नाइप करकर रखा था, यही विक्टर का अभी उस और्गनाइजेशन के थू मिशन था, निकलेस इन बातों के दोरान विक्टर को एक वीडियो बेचता है, यह वीडियो उसे हविया पास्वर्ट पूछा, विक्टर के मरा करने के बाद भी वीडियो देख लेती है, उसे बहुत बुरा लगता है, कि उसकी वज़े से उसकी फ्रेंड लीडिया को इतना टॉर्चर किया जा रहा है, मौनि में विक्टर को हवियार का कॉल आता है, विक्टर और हवियार की लेख सकती है, वो खुद अब हवियार के बास जाना चाती थी, विक्टर इस बात के लिए मान जाता है, जहाँ पर डील होने वाली थी, वहाँ पर वो पहुच जाते है, विक्टर सरह इसे पूछता है, कि हवियार तुमें जाने क्यों नहीं देना चाहता है, तुम उसके ल लें कि लिए निकोलस भी विक्टर के साथ आता है, एक ओपन फैक्टरे में पुछते हैं, विक्टर निकोलस और सरह को एक कार में बिठा देता है, कि यह पूछ लाए कर दूसरी कार में बैच जाता है, र volta सरहान पूछता हैं, कि विक्टर उसे पसंद करता है, इस मुर डे यह उसे पताने निकोले से बाद उसे इसलिए पूछ रहा था कि विक्टर किसी के लिए भी इतना रिस्क नहीं लेता अब डील करने के लिए समंता आती है वह ती कि उसने डील करने के लिए मुझे बेजा है और एक तरफ से समंता गुजमान की डॉटर और लीडिया को बेज तरफ से विक्टर निकोलोस को सराई को लाने के लिए कहता है इसके बाद दोनों एक दूसरी की तरफ जाने लगता है तभी बीच में विक्टर शूट करता है इसके बाद वहाँ पर बहुत सरी शुटिंग स्टार्ट हो गए शुटिंग में विक्टर एक आत्मी को डिफें से हो च ही समंदा को सब्सक्राइब करो रहे लेंट और से जाने लिगता है टिविक्ट्र निनिक्टि हमने लाज मिनिट पर प्लान क्यू बदल दिया विक्टर उसकी बात सुनकर उसका जवाब नहीं देता निकोल से गुश्छ रहें था सिराइक को अपने प्राइवट इजल तुम्हारा ख्याल रखेगी इसके बाद तुम लाइफ में आगे जा सकती हो विक्टर उसे एक मैंशन पर छोड़ देता है वहाँ पर इजल भी थी अब यहाँ पर विक्टर की इंटेंशन स्टेट थे कि सराई को कुछ भी करकर वो बचाना चाता था और इसी वज़े से उसने ये सब किया था विक्टर के फर्स देखकर सराई को पसंद आने लग गया था इंडारेक्ली ये बात उसे हो कहती भी है विक्टर का इस पर कोई भी रिस्पॉंस नहीं आता वो हावियार को मारने के लिए चला जाता है मॉर्निंग में सराई इजल से बात कर रही थी तब वहावर हवियार अपने आद्मियों के साथ पहुच जाता है इजल बड़ी चलाकी से सराई को मैंशन के एक सिक्रेट रूम में छुपा देती है हवियार इजल से पुछता है कि सराई कहा पर है इस पर वो कुछ भी जवाब नहीं देती हवियार फिर उसे शूट कर देता है वो सराई से कहने लग क्या क्यों अगर तुम बाहर ने आई तो इजल को भी मैं वैसे ही टॉचर करूँगा जैसे मैंने तुमारी फ्रेंड लीडिया को किया था ये सारी चीज़े सराई अपने कैमेरे और माइक से रूम में देख रही थी हवियार इजल को टॉचर करना स्टार्ट कर देता है सराई खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाए और फिर वो बाहर आ जाती है इसके बाद हम देखते है कि विक्टर को अल्डेटी आइडा हो गया था कि हवियार उसके पीछे आने वाल है इस वज़े से वो फ्लाइट में नहीं गया था और अब वो अपने मैंशन में आ चुका था हवियार ने सराई के उपर गन पॉइंट की थी बैगराउंड में विक्टर हवियार के एक-एक बॉडिगाउड को मारते हुए अंदर आने लगता है हवियार तब तक इजल को मार देता है और वो सराई को मारने वाला था तो सराई ने उसकी गन से उसे शूट कर दिया इसके बाद उसकी वही पर डेथ हो जाती है विक्टर आकर हवियार की डेथ बॉडि देखता है इसके बाद उसने सराई को सहरा दिया विक्टर फिस जर्च में जाता है निकोलस भी उसके पास आया उसे कहता है कि तुम कब से लोगों को मारने के लिए माफी मांगने लग गए विक्टर ने कहा कि मैं माफी नहीं मांग रहा विक्टर निकोलस से कहता है कि मेरे फादर को तुम्हें मारने का कॉंट्रेक्ट मिला था वो तुम्हें मार देते पर बीच में मैं आ किया और मैंने अपने फादर को मार दिया यह मेरा पहला मर्डर था यह सब उसने अपनी निकोलस के साथ फ्रेंडशिप के लिए किया था निकोलस को समझ में नहीं आता कि विक्टर यह सब कहे क्यों रहा है इसके बाद विक्टर ने उस पर गन पॉइंट कर दी इसके बाद उससे भूषता है कि विक्टर को लग रहा था कि निकोलस हुआर के लिए शायд काम कर रहा था उसने शायद उसे धोका दिया निकोलस ने विक्टर से कहा कि ऐसा कुछ करने से पहले में सूसाइड कर लोंगा इस सारा इलजाम वो सराई के ऊपर डालता है इसके बाद विक्टर सराई को एक कमरे में लेकर जाकर उसे कपड़े निकालने के लिए कहता है विक्टर को एक बाद याद आई थी कि हवियार अपनी लड़कियों के अंदर एक चिप फीट करता है ताकि वो कही पर भी जाए तूने वो ट्रैक कर सके विक्टर को सराई के गले से वो चिप निकल जाती है उसे नाइफ से कट करकर वो निकाल देता है विक्टर को इस जीब जाने बहजानी लग रही थी निकोल उसे देखकर कहता है कि शायद हवियार गल्स के पले यह तुम मेरी जैसे कभी भी बननी सकती इस काम में हच से जाद रिसके और नहीं चाहता कि उसकी तरह बने इसके बाद उससे सोने के लिए जाने के लिए अब रात में सराई of इसके बाद दूनों इंटीमेट पर गयता है कि तुम भी मेरे साथ आसकती हो पर तुम्हारी आइडेंटिटी इसा बहले अब विक्टर उसे लेकर क्या क्या दिखाना चाता था उसके मिशन कितने खतरनाक होते हैं, उसे लग रहा था कि उसका मिशन देखने के पास सराई खुद उसे छोड़ देगी, विक्टर सराई को प्लेन में लेकर जाता है, प्लेन में उसने एक फोटो उसे दिखाए, वह गयता है कि इस आदमी का नाम आर्थर हमपर के, इसके साथ हमारा मिशा ने, आर्थर एक बहुत बड़ा गैंस्टर था, सराई उसे बुछ दिये कि हम इसके पास कैसे पहुचेंगे, विक्टर से कहता है कि वह पर हम दोनों इन्वाइटेड हैं, वर रात को दोनों शहर में पहुचते हैं, वह एक होटेल में अपने रूम लेने के बाद पा बात करता है, आर्थर ने उन दोनों को उसके सामने इंटिमेट होने के लिए का, उन्हें देखकर आर्थर को अच्छा लगेगा, इस डील के लिए विक्टर मान जाता है, आर्थर फिर उन दोनों को एक सिक्रेट रूम में लेकर गया, आर्थर और विक्टर की बीश में डी दुझेते हैं वह दोनों उसके सामने इंटिमेंट होने लगते और विक्टर सराय को किस करने लगता है अर्थर जो भी अच्छा लगता था यह सब कुछ उन्हें की लहीं के लिए गता है विक्टर उसकी बात मानता है इसके बाद आर्थर को देखतें जो बेड़ ने लेटी फ़ी थी उसकी तबिएत काफी खराब थी इसके बाद हम अगले इसे गन विक्टर को देखते तो आर्थर की ऊपर उपर हमला कर देता हैं इस बात से अर्थर डरकिया विक्टर सरी से लिटर से लिटर निकाल कर पढ़ने के लिए झाइटा है उसे पहले साथ होए लाएप लそうですね अ公art्य 되면 कर बता हुआ अज्ट हो इस बा συंगते से प्लीज यूँटर ने के वाइफ की साथ करो पेलिज आसा मत करो करो मार डालता इस बात से आर्थर बहुत जादा दुखी हो गया था जाते हुए विक्टर ने आर्थर से गा कि अगर तुमने मेरा पीछा करने की कोशिश की तो मैं इस सारे डीटेल्स API को बता दूंगा अगर तुम जाओ तो अपनी वाइफ की डेट की कोई भी फेक स्टोरी बना सकते हो ज जब आर्थर की वाइफ ने इन सब कामों को छोड़ने की बात की तो आर्थर ने फोर्स पली अपनी वाइफ को एक ड्रग एडिक बना दिया इसके बाद उसकी हालत बहुत ही जादा खराब हो के अब वो खुद चाहती थी कि कोई उसे मार दे उसे ऐसा नहीं जिना था और जब सराय उड़ती है तो निकोलोस उसके पास आया आते है उस पर उसने गन लगाई निकोलोस उसे कहता है कि विक्टर ने तुमारे लिए जो भी किया इसके बाद अब और्गनाइजेशन को विक्टर पर ट्रस्ट नहीं रहा विक्टर अपनी मर्जी से ही सब कहता है और य लेकर जाता है जब 3-9 बाद सराय को होश आता है तो विक्टर ने रियलाइस किया था कि उसके साथ नहीं रह सकता सरी हमेशा उसके साथ डेंजर में रहेगी वह अपने आपको विक्टर की तरह प्रोटेक्ट नहीं कर सकती इसके बाद उस सराय को छोड़ कर चला क्या मूव सकती है विक्टर को लगता था कि सारे खुद को प्रोटेक्ट नहीं कर सकती पर अब यह सब चेंज हो गया था और अब वो दोनों फिर से मिले थे अब वो दोनों एक साथ रह सकते थे इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है अगर आपका एक्सपेशन चला लगता है विससे ल